प्रेशर कुकर बनता जा रहा है जो अगर फटा तो पूरा अरब इसकी चपेट में आ सकता है एक तरफ आज अमारेका के विदेश मंत्री जॉर्डन की राजधानी में मौझूद थे तो वहीं दूसरी तरफ जॉर्डन की राजधानी में हजारों लोग इसराइल को लेकर सड़कों पर उतरे हुए थे तुर्की एजब्ट और इराक में भी लोग सड़कों पर उतर आये थे आधी दुनिया गाज़ा पट्टी के नाम पर उबल रही है गाज़ा के चलते हालात लगातार बिगड़ते ही चले जा रहे है गाजा में पानी खत्म हो रहा है गाजा में खाना खत्म हो रहा है गाजा में गैस खत्म हो रही है गाजा में बिजली खत्म हो चुकी है गाजा में अस्पतालों की हिम्मत तूट रही है गाजा के मुर्ताखरों में लाशे ही लाशे हैं गाजा एक ऐसा नरक बन चुका है जिसमें 20 लाग से ज्यादा लोग बेचैन, बदहवास और परिशान है गाजा के लोग भागना चाहते हैं लेकिन आखिर भाग कर जाएं कहां एक तरफ समंदर है, दूसरी तरफ इस्राइल है और तीसरी तरफ एजिप्ट है जिसने अपनी सीमाओं को बेहद सक्ती से बंद कर दिया है पीने के लिए अब समंदर का नमकीन पानी है खंडर बनते जा रहे गाजा का ताप मान बढ़ता जा रहा है हर एक शत हर एक दिन बीतने के साथ तबाह हो रही है और इस खतरनाक तबाही से भी ज्यादा तबाही इसरैल के लड़ाकों विवानों के बंब बरसा रहे हैं इन सब के बीच वेस्ट एशिया के अंदर इसरैल ने तूफान मचा दिया है इसरैल डिफेंस फोर्स बहुत ज़्यादा अग्रेसिव मोड में आ चुकी है गाजा पर हमले के लिए टैंकों की सेना तैयार हो चुकी है इसरैल के उत्तर में लेबनन की सीमा पर हिजबुल्ला पर भी इसरैल डिफेंस फोर्स कहर बरपा रही है और उत्तर में ही मौजूद सीरिया के बॉर्डर पर भी इसरैल मूतोर जबाब दे रहा है इसरैल इतना ओग्र हो चुका है कि जैसे ही ये खबर आई कि इरान की विदेश मंत्री सीरिया में दौरा करने वाले हैं वैसे ही दमिश्क और अलप्तो के हवाई अड्डों पर इसरैल ने बम बरसा दिया और इन हवाई अड्डों को ही तबाह कर दिया इसका मकसद साफ है कि इरान की जरिये हवाई जहाद से हत्यारों के कारगो विमान सीरिया में उतर ही ना सके क्या वर्ड वार शुरू हो चुका है इस सवाल का जवाब बहुत सारे एक्सपर्स शायद हामें भी देंगे लेकिन इस वर्ड वार की धुरी गाजा पट्टी बन जाएगी इसका अंदाजा किसी को भी नहीं था इस्राइल ने गाजा को सप्लाई की जाने वाली रसत सामगरी पानी समेत अन्य सप्लाई की जो चेन है उसे काट दिया है फिलिस्तीन के अर्वी भाषा के अखबारों के मताबि गाजा में दवा की कमी 44 प्रतिशत हो चुकी है गाजा में बिजली की कमी 80 प्रतिशत हो चुकी है गाजा के अंदर 20 प्रतिशत बिजली अभी तक जेनरेटर से पैदा हो रही थी लेकिन इंधन की कमी की वज़े से अब जेनरेटर भी बंद होने लगे हैं और इसकी वज़ा से गाजा के अस्पतालों में इलाज में भी दिक्कत हा रही है क्योंकि वहाँ बिजली के आपूर्ती में कठिनाई हो रही है गाजा के अस्पतालों में नाके बंदी की वज़े से चिकित्सा उपकरणों की कमी 33 प्रतिशत तक हो चुकी है अस्पतालों के ब्लट बैंक में खून तेजी से खत्म हो रहा है अब सवाल ये उड़ता है कि आखिर गाजा में मौजूद 20 लाग से जादा लोग क्या करेंगे जाहिर सी बात है कि एजिप्ट की सरकार के तरफ से कूटनितिक बायान ये आया है कि लोग गाजा पट्टी को नहीं छोड़े क्योंकि अगर गाजा खाली हो गया तो इसराइल जमीन पर कबजा कर लेगा और फिर उनको वो जमीन वापस नहीं मिल पाएगी ऐसे में अगर गाजा के लोग जहां हैं वहीं रहेंगे तो जाहिर सी बात है कि फिर ये गाजा के लोग या तो human shield बनेंगे यानि मानो कवज बन जाएंगे जिसका इस्तिमाल या तो हमास के लड़ाके करेंगे या फिर ये लोग भी युद में शामिल हो सकते हैं इस आशंका से इनकार नहीं किया जा सकता है कि हमास गाजा के लोगों को भी युद लड़ने के लिए मजबूर कर दे मैं इस वक्त इजरायल के जिरौत में हूँ दरसल खून इजरायल में भी बह रहा है और गाजा में भी लेकिन असल खूनी खेल तब खेला जाएगा जब इजरायल के सेना गाजा शहर में पहुंचेगी और वहाँ दोनों पक्छों की तरप से शहरी युद होगा यानि गुरिल्ला वार होगा गाजा शहर के शहरी इमारतों में दूसरे विश्युद में ऐसा ही रूस के अंदर लेनिंग्राद और बरलिन में भी हुआ था ये एक अर्बन वारफेर था जिसमें लेनिंग्राद और बरलिन के अंदर इमारतों के अंदर से एक खूनी जंग लड़ी जा रही थी जिसमें बेहत खतरनाक जंग होई थी हिटलर जैसे ताना शाह की मजबूत आर्मी बेस अर्बन वार्फेर यानि शहरी युद्ध को नहीं जेल सकी थी और कुछ ऐसा ही युद्ध अब गाजा के अंदर होने जा रहा है जिन इमारतों को इसरैल ने हवाई हमले करके खंडर में तबदील कर दिया है उसी इमारतों के अंदर से हमास के आतंकी खतरनाक गोरिल्ला युद्ध चेड़ने वाले हैं जिसका अंजाम क्या होगा ये कहना इतना आसान भी नहीं है फिलहाल इस्थिती ये है कि इसरैल की फोर्स इंतजार करेगी कि जब तक गाजा के अंदर विजली पानी और खाने की कमी से हाहकार न मच जाए हमास के आतंकियों को भूखा ही मार देना इसरैल की पहली स्ट्रेड़िजी है इसलिए गाजा के बॉर्डर पर सेनाय खड़ी है और तब तक युद्ध शुरू नहीं करेंगी जब तक मुसाद के एजेंट उनको दुश्मन की सही जानकारी नमोहिया करवा दे और इसलिए ये युद्ध अभी लंबा खिचेगा क्योंकि गाजा के अंदर घुसकर वहाँ सुरंगों में घुसे आदंकियों की जाल में फंस जाने का डर भी इसरैल को है यही वज़ा है कि इसरैल एक एक कदम फूप फूप कर रख रहा है इसरैल इस बात को समझ चुका है कि गाजा की लड़ाई कटिम है इसलिए इसरैल ने अपनी आर्मी की फुल स्ट्रेंथ बुला ली है इसरैल की आर्मी में दो तरह के सैनिक है पहले सैनिक इसरैल की एक्टिव आर्मी और दूसरे सैनिक है इसरैल की रिजर्व आर्मी इस्राइल के अंदर 50 साल से कम उम्र के लोग रिजर्व आर्मी के सदस्य होते हैं सामान्य परिस्थितियों में इनमें से ये रिजर्व आर्मी साल में एक बार इस्राइल के रक्षा मंत्राहे को रिपोर्ट करती है लेकिन अब इस्राइल ने अपनी तीन चौधाई रिजर्व फोर्स को बुला लिया है यानि इस्राइल की 3,60,000 के रिजर्व आर्मी और इस्राइल की 1,50,000 के एक्टिव आर्मी को मिला कर इस्राइल कुल 5,10,000 सैनिक बुला चुका है